हाय फ्रेंड्स, आज की इस नई वीडियो में स्वागत है आपका। तो आज की वीडियो तो बड़ी ही काम की और बड़ी ही कमाल की होने वाली है। सो आज की वीडियो में हम तो ऑल अबाउट सोलर सिस्टम और Solar panel के ऊपर जानेंगे। सो ये है Charge Controller 10 एम्पियर का। तो 10 एम्पियर का ये Charge Controller है, बट आप इसमें 8 एम्पियर तक ही इसमें Solar panel का लोड जो है वो दे सकते हो। इसको हमने ख़रीदा है अमेज़ोन से और उसका आप मेन्यू ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा अच्छे से। 600-700 रुपये में आपको ये बड़े आसानी से मिलेगा। और ये आप देख सकते हो एक हमारे पास है inverter, दो तीन सौ रुपये में आपको ये मिलेगा। और यहाँ पर हमारे पास है एक 12 वोल्ट 14 ए एच की battery. Electronic शॉप पर आपको बड़े आसानी से मिलेगा, बारह सौ तेरह सौ रुपये में मिलेगा। सो ये है हमारे पास 12 वोल्ट का एक DC fan, दो सौ ढाई सौ में आपको आसानी से मिलेगा। और अगर आप सोलर सिस्टम दिन में रन करना चाहते हो तो आप एक ऐसी छोटी battery लेना, छः सौ सात सौ रुपये में आपको ये फिक्स रेट है इसका, सात सौ रुपये शायद, तो आपको ये मिल जाएगा सिक्स मंथ की वारंटी के साथ। और भाई अगर आपको मिल जाता है लो प्राइस में एक पुरानी battery तो वो भी आप खरीद सकते हो। Solar panel है 20 वाट का, तेरह सौ रुपये के आसपास आपको ये मिलेगा। ऑनलाइन ही ख़रीदना आप अमेज़ोन से, ऑफलाइन ख़रीदोगे तो बहुत ही महंगे मिलेंगे। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इसे कहाँ से ख़रीदते हो। और आप ये मत सोचिएगा कि हमें को डैमेज प्रोडक्ट मिलेगा। और इन सभी प्रोडक्ट की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ। और जितने भी प्रोडक्ट्स मैंने आपको इसमें दिखाए हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको सभी लेने हैं, आप अपने मन मुताबिक इसमें आप ले सकते हो। जैसे कि Charge Controller ये है छः सौ सात सौ रुपये में, तो आप एक एक्साइड का Charge Controller भी ले सकते हो, जो कि वो तीन सौ चार सौ रुपये में छः एम्पियर का बड़े ही आसानी से आपको मिलेगा। Charge Controller में पहला wire हमने कनेक्ट किया है Solar panel का, दूसरा जो है battery के लिए चार्जिंग के लिए, और तीसरा जो है लोड के लिए, जहाँ से आप Charge Controller में से आप लोड ले सकते हो। Charge Controller में आपको फुल प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा, जैसे शॉर्ट सर्किट वगैरह कुछ भी नहीं होगा। इसमें आप शॉर्ट करते हो दोनों wire तो solar charge controller अपने आप बंद हो जाएगा, हाँ ख़राब नहीं होगा। और ये battery जो है मेरी पुरानी थी, ये पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी है, लेकिन अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर पुरानी battery मिलती है अच्छी क्वालिटी की तो आप ले सकते हो। जैसे ही Charge Controller के wire battery में कनेक्ट करेंगे तो यहाँ से Solar panel के जो भी पावर सप्लाई है वो battery में जाएंगे। फर्स्ट नंबर के बटन से आप प्रेस करके इसमें सेटिंग्स कर सकते हो। अगर आपने 20 वाट का Solar panel को कनेक्ट किया है तो आप 14 वोल्ट से इसको आराम से चार्ज कर सकते हो। अगर आपके पास ज़्यादा वाट का अगर आपने Solar panel को Charge Controller में यूज़ किया है, कनेक्ट किया है, तो आप मिनिमम इसमें 13 वोल्ट इसमें सेट करके आप battery को चार्ज करिएगा। यहाँ से आप वोल्टेज को भी एडजस्ट कर सकते हो, जो भी आउटपुट में वोल्टेज आएंगे, यानी कि लोड पर जो भी आप वोल्टेज को कनेक्ट करोगे तो आप इसमें वोल्टेज सेट कर सकते हो कि आपको कितने वोल्टेज चाहिए, जैसे कि 12 वोल्ट चाहिए या फिर उससे ज़्यादा या फिर कम चाहिए।
जैसे इसमें इस ये भी सेटिंग कर सकते हो, जैसे ही battery आपकी 10 वोल्टेज पर आती है या फिर 11 वोल्ट पर आती है तो आपके लोड को ये अपने आप बंद कर देगी। यहाँ पे एक हम AC to DC converter का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके लोड पर हमने कनेक्ट किया है, लेकिन आपको इतना बड़ा लोड नहीं देना है, ये inverter 200 वाट का है इसीलिए। तो Charge Controller पे आप नॉर्मल एलईडीज़ वगैरह फ़ैन वगैरह यूज़ कर लेना, लेकिन इतना बड़ा लोड मत देना। इससे अच्छा आप दोनों wire जो है battery में डायरेक्ट कनेक्ट करके यूज़ कर लेना। पुरानी भी battery को मैंने कनेक्ट करके देखा, वो तो बिल्कुल ही वर्क नहीं कर रहा था, वो तो एकदम ही डैमेज battery है, बहुत पुरानी battery थी वो। लेकिन आप दुकानदार से आप पूछ कर उनसे चेक करवा कर आप battery को ले ले सकते हो पुरानी वाली। अभी कर दिया inverter को मैंने चालू और इसको कनेक्ट कर दिया है। बल्ब जो है इसमें ऑन नहीं हुआ क्योंकि ये बल्ब जो है पहले से ही ख़राब था तो मुझे पता नहीं था। और ये देखिए 100 वाट का बल्ब हमने इसमें डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया है, लेकिन बहुत ज़्यादा एम्पियर और बहुत ज़्यादा वोल्टेज बहुत ही जल्दी जल्दी ये जो है कंज्यूम करेगा। सो आप इतना बड़ा भी लोड मत दे दीजिएगा, तो आप 40 50 100 वाट का भी लोड दे सकते हो, लेकिन 40-50 वाट तक का लोड बड़े आसानी से ये झेल जाएगा और उससे आपको बहुत ही अच्छा बैकअप भी मिलेगा। लेकिन आप inverter को स्किप भी कर सकते हो। और यहाँ पर हमने लिया है एक DC fan, 12 वोल्टेज पर ये ऑपरेट होता है, 12 वोल्ट पर ये वर्क करता है, बहुत ही अच्छी इसकी हवा है, ज़्यादा नॉइस भी नहीं करता है ये। Inverter को आपको इसलिए स्किप करना है अगर आपको किसी भी तरह का एसी वाला अप्लायंस नहीं चलाना है जो कि करंट पे चलता है, जैसे कि सोल्डरिंग आयरन वगैरह जो भी उसमें प्रोडक्ट होते हैं। तो अगर आपको डीसी पर काम करना है दिन भर तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि मोबाइल चार्जिंग वगैरह सब आपके इसमें तो मिल ही जाता है। एक अस्सी रुपये की एलईडी स्ट्रिप आती है, आप उसका इस्तेमाल बिल्कुल मत करना क्योंकि उससे जल्दी से battery डैमेज होती है, वोल्टेज और एम्पियर को बहुत ही ज़्यादा कंज्यूम करते रहता है। एक बारह वोल्ट का एलईडी बल्ब आता है, पाँच वाट, साठ वाट का, सात वाट का, तो आप उसे लेना, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होगा और बैकअप भी देते रहता है। मान लो अगर आप inverter को स्किप करते हो, नहीं लेते हो, तो उसमें आपके पैसे बच गए, और ये Charge Controller अगर आप लेते हो तो आपको मोबाइल चार्जिंग करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। अदरवाइज़ अगर आप चार सौ रुपये का Charge Controller लेते हो, उसमें मोबाइल चार्जर नहीं मिलेगा, तो आप इस प्रकार का भी चार्जर ले सकते हो, ये सौ रुपये में आपको बड़े आसानी से देखने को मिलेगा। सो इन सब में से आपको जो भी प्रोडक्ट आपको ज़रूरत हो, जो या जो आपको ना भी ज़रूरत हो, तो उस प्रकार से आप अपना Setup बना सकते हो। कौन सा Setup? Solar panel वाला। तो ये जो फ़ैन है ये तो बहुत ही ज़्यादा काम आता है, आपको ये लगाना ही चाहिए। और वायर्स जो है थोड़े से अच्छे लेना, क्योंकि wire जो है बाद में गर्म ना हो और battery में अच्छे से पावर जाए, चार्जिंग हो।
और इसमें मैं आपको अभी चार्जिंग करके दिखाता हूँ। इसमें भी चार्जिंग होता है, दो पोर्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। बहुत ही अच्छे क्वालिटी का ये भी चार्जर है। आप एक लुमिनस का भी चार्जर ले सकते हो, लेकिन एक साइड का जो चार्जर आता है तीन सौ चार सौ रुपये का टेन एम्पियर में, सो आप उसे भी ले सकते हो अगर आपका कम बजट है, लेकिन उसमें आपको मोबाइल चार्जिंग का ऑप्शन नहीं मिलेगा। सो अभी मैंने यहाँ पर सो अभी मैंने यहाँ पर मोबाइल को जो है चार्ज कर रहा हूँ मैं, और यहाँ से लोड को ऑन करके लोड को ऑन करके मैं फ़ैन भी चला रहा हूँ। ऐसे ही मल्टीपल अप्लायंस को आप ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पे battery अब मैंने हटा दिया मान लो, और अभी ये जो भी वोल्टेज आ रहे हैं solar panel से आ रहे हैं, तो आप ऐसे कर सकते हो, लेकिन इस Charge Controller पे आप मत ही करिएगा तो ठीक है, कोई भी Charge Controller पे मत करिएगा। battery जो है कनेक्ट ही रहने दीजिएगा, वही अच्छा रहेगा। सो, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, Subscribe ज़रूर कीजिएगा ऐसी वीडियोस देखने के लिए। सो, मैं मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बस इतना ही और बाय बाय।